वेरी गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे बच्चों? आज HR4U में एक बार फिर से आप सभी का दिल से स्वागत है। आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ हिंदी व्याकरण में वर्ण विचार। तो आप आराम से रेडी होकर के बैठ जाए, बैठ जाए। आप लोग बैठ गए, तैयार हो गए, तो चलिए हम पढ़ना शुरू करते हैं। आज हम आपको पढ़ाएंगे वर्ण विचार। वर्ण किसे कहते हैं, मैट्रिक में सबसे ज्यादा पूछा हुआ है। तो सबसे पहले हम जानेंगे, देखिए वर्ण विचार क्या, वर्ण किसे कहते हैं। देखिए यहां मैंने लिख दिया है कि आप नोट कर सको तो आप नोट जरूर कर लोगे, ठीक है। वर्ण यानी उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसका हम खंड या टुकड़ा नहीं कर सकते, ठीक है। वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसका खंड या टुकड़ा न कर सके, जिसे तोड़ न सके। जैसे यहाँ पर हमने दिया है क, अब क को आप अलग कर सकते हो, तोड़ सकते हो नहीं। जैसे हमने यहाँ लिखा है ख, ख को क्या आप अलग कर सकते हो? नहीं। वैसे क, ख, ग, घ, ड़, च इत्यादि जितना है इनमें से किसी को हम अलग नहीं कर सकते, तो जिसको हम अलग खंड करने पर कोई खंड या टुकड़ा नहीं किया जाए उसे हम वर्ण कहते हैं। क्लियर इतना? आगे कहता है कि फिर वर्णों के क्रमांक को हम वर्णमाला कहते हैं। सवाल है कि वर्णमाला किसे कहते हैं? तो वर्णों के क्रमबद्ध समूह को, यानी वर्ण को हम एक एक करके सजाते हैं उसे हम वर्णमाला कहते हैं। जैसे अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, क, ख, ग, घ इत्यादि, ऐसे जो हम एक एक करके सजाते हैं ना, दैट्स कॉल्ड क्या कहलाता है? वर्णमाला, ठीक है। तो वर्णों के क्रमबद्ध समूह को हम वर्णमाला कहते हैं। वर्णमाला जो है वो आपका बावन होता है। हिंदी में वर्णमाला कितने हैं? बावन है। यहां भी मैं लिख देता हूं, हिंदी में वर्णमाला कितने हैं? बावन वर्णमाला है। क्लियर इतना? अब क्या कहा जा रहा है, यहां ध्यान से देखिए आप। अब वर्णों के दो भेद हैं। वर्ण के कितने भेद हैं? वर्ण के दो भेद हैं। हिंदी में वर्णमाला कितने हैं? तो बावन है। अब कह रहा है कि हिंदी में वर्णों के दो भेद हैं। कितने? दो भेद। पहला स्वर्ण वर्ण, दूसरा व्यंजन वर्ण। स्वर्ण वर्ण यानी वॉवेल, स्वर्ण वर्ण यानी वॉवेल, व्यंजन वर्ण यानी कॉन्सोनेंट, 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 है ना। तो हम स्वर्ण वर्ण को वॉवेल कहते हैं और व्यंजन वर्ण को हम कॉन्सोनेंट कहते हैं। तो अब हम जानेंगे, तो आपको याद रखना है कि वर्ण के दो भेद होते हैं, स्वर्ण वर्ण, व्यंजन वर्ण। अब हम जानेंगे कि स्वर्ण वर्ण किसे कहते हैं और व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं। देखिए सबसे पहले हम जानते हैं स्वर्ण वर्ण यानी जिस वर्ण का उच्चारण, लिखा है यहाँ पे, जिस वर्ण का उच्चारण बिना किसी दूसरे वर्णों की सहायता से होता है, यानी ऐसा वर्ण जिसको बोलने का उच्चारण बिना किसी दूसरे वर्णों की सहायता से हम उसको बोल लें, उसे हम क्या बोलते हैं? स्वर्ण वर्ण। क्लियर? यानी ऐसा कोई अक्षर जो होता है ना, ऐसा कोई वर्ण होता है ना जिसको हम बोलेंगे वो स्वतंत्र हो, अर्थात उसको बोलने में हमें किसी दूसरे वर्ण की सहायता न लेनी पड़े, तो उसे हम क्या बोलेंगे? स्वर्ण वर्ण कहेंगे। क्या कहेंगे? स्वर्ण वर्ण। जैसे आप देख सकते हैं, आपने कहा अ, तो यदि हम अ बोल रहे हैं तो सिर्फ अ का उच्चारण स्थान निकल रहा है, सिर्फ उच्चारण क्या निकल रहा है? अ। हम कहते हैं आ, तो आ में सिर्फ़ आ का उच्चारण मिल रहा है। हमने कहा हर्ष ई तो ई में सिर्फ़ ई का उच्चारण, हमने कहा ये बड़ी ई ई तो भी वही, हमने कहा उ उ इत्यादि। तो ऐसा वर्ण जिसको बोलने में किसी और की सहायता न लेनी पड़े और वो स्वतंत्र हो, आज़ाद हो, उसे हम क्या बोलते हैं? स्वर्ण वर्ण कहते हैं। तो आपका स्वर्ण वर्ण क्लियर हो गया, समझ में आ गया। अगला क्या है? आपने पहले पढ़ा स्वर्ण वर्ण, यानी कि वॉवेल, तो वॉवेल आपका क्लियर हो गया स्वर्ण वर्ण। अगला है आपका व्यंजन वर्ण। अब हम जानेंगे कि व्यंजन वर्ण क्या है। तो व्यंजन वर्ण बहुत सरल है। देखिए कह रहा है कि व्यंजन वर्ण स्वर्ण वर्ण की सहायता से, ये इस वर्ण की सहायता से जिस वर्ण का उच्चारण हो उसे हम स्वर्ण वर्ण कहते हैं। यानी हम एक शब्दों में कह सकते हैं कि यह स्वतंत्र नहीं होता, यह दूसरों पर निर्भर होता है। तो हम व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं? यानी वैसा वर्ण जो स्वर्ण वर्ण की सहायता से बनता है उसे हम क्या बोलते हैं? व्यंजन वर्ण कहते हैं। क्लियर? ये देखो स्वर्ण वर्ण जो होता है आपका स्वतंत्र होता है, आजाद होता है, लेकिन व्यंजन वर्ण जो होता है दूसरे पर निर्भर होता है। तो कह सकते हैं कि स्वर्ण वर्ण की सहायता से जिस वर्ण का उच्चारण हो, है ना, स्वर्ण वर्ण की सहायता से जिस वर्ण का उच्चारण हो उसे हम व्यंजन वर्ण कहते हैं। क्या बोलते हैं? उसे हम व्यंजन वर्ण कहते हैं। जैसे देखो आप, जैसे मैं क्या कह रहा है, क, ख, ग, घ इत्यादि। अब एक चीज आप देखो, यदि आप बोलो यहां पर क, तो क बोलने में आ क्या रहा है बच्चों? अ। क बोले तो क्या आया उच्चारण? अ। बोलो इसको, इसकी सहायता पड़ी ना, तो ये स्वतंत्र तो नहीं हुआ, ये निर्भर हो गया किसी पर। हमने कहा ख, ख बोलो आप, बोल के ट्राई कर लो, ख, तो ख में क्या आया? अ। हमने कहा ग, ग में क्या आया? अ आया। हमने कहा घ, घ में क्या आया? अ। यानी ये अकेला नहीं है, इसके उच्चारण में हमें स्वर्ण वर्ण की सहायता लेनी पड़ रही है। व्यंजन वर्ण की, जब हम व्यंजन वर्ण को बोलते हैं तो उसमें हमें स्वर्ण वर्ण की सहायता लेनी पड़ती है। तो आप यहाँ देख लिया, लेकिन हमने कहा अ तो अ में अ, तो इसे हम व्यंजन वर्ण कहते हैं। तो क्लियर हो गया आपका स्वर्ण वर्ण, व्यंजन वर्ण, वर्णमाला। वर्ण के वर्ण मतलब कि वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसका खंड न किया जाए, क ख ग। वर्ण, वर्णों के क्रमबद्ध सजावट को हम वर्णमाला कहते हैं। वर्णमाला बावन होते हैं। वर्ण के दो भेद होते हैं, स्वर्ण वर्ण होते हैं, व्यंजन वर्ण होते हैं। स्वर्ण वर्ण जो स्वतंत्र हो, जिसे किसी के उच्चारण स्थान के बगैर बोला जाए, जैसे अ, आ, ई इत्यादि। और व्यंजन वर्ण जो स्वर्ण वर्ण की सहायता से बने, जैसे क ख ग घ र। तो ये आपका हो गया वर्णमाला क्लियर, वर्ण विचार आपका क्लियर। आप अगर कोई प्रॉब्लम रह गया हो आपको तो आप कमेंट बॉक्स में पूछें, और किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम हो तो आप अपने कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। कमेंट सेक्शन में अपने दोस्तों को वीडियो शेयर करो, ज़्यादा से ज़्यादा कहो पढ़ने के लिए, क्योंकि आप समय बहुत है कम, इसलिए लगा दो अपना पूरा दम तभी कुछ हो सकता है, अन्यथा नहीं हो सकता। और शेयर करो अपने दोस्तों को, साथ में लेकर के बैठो और उन्हें कहो कि देखो ये तुम गलत पढ़ रहे हो, ये सही है, तब जा करके आपका होगा। तो वीडियो को पूरा देखो, नोट करो और बार बार वीडियो को देखो। और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।